तो दोस्तों YouTube की तरफ से टोटल चार new update आ चुका है और इनमें से तीसरा जो अपडेट है वो अपडेट बहुत ही जल्द लागू होने वाला है और उसके बाद आपके वीडियोस पर व्यूज और ज़्यादा बढ़ने वाला है। अगर आपका व्यूज अगर नहीं आता अभी तो उस अपडेट के बाद कई गुना ज़्यादा आपका व्यूज बढ़ने वाला है। तो तीसरा अपडेट आप लोग जरूर देखना। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। और देखिए पहला अपडेट, दूसरा अपडेट, तीसरा अपडेट, चौथा अपडेट, सारा बहुत ही धांसू अपडेट है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको एक एक करके चारों अपडेट बताता हूँ। चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का भी यहाँ पे विनर देखो, इस भाई के चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ एंड अपने कम्युनिटी पोस्ट में, तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड सपोर्ट करो। और नेक्स्ट टाइम अगर अपने चैनल का प्रमोशन करवाना चाहते हो आपको करना क्या है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करके और नीचे कमेंट बॉक्स में आपको प्यारा सा कुछ भी कमेंट कर देना है। अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल का मैं प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब दोस्तों बात करते हैं सबसे पहला अपडेट का। तो चलिए मैं आपको अपडेट ये दिखाता हूं लाइव, जो कि ये अपडेट आया क्या है, सभी के चैनल पर ये हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूं, अपने स्क्रीन पर आ चुका हूं। यहाँ पर देखिए मैं अपना YouTube एप्लीकेशन को पहले ओपन कर लेता हूं। तो मैंने यहाँ पर अपना YouTube एप्लीकेशन ओपन किया। अब देखिए यहाँ पर मैं जाता हूँ और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ Creator Search2 2.0। ये आपके भी चैनल में दिखेगा, ठीक है। आप अपना चैनल को जाओ, निकालो, सर्च करो, देखना आपके भी चैनल पर दिखेगा। अब देखिए मैंने अपने चैनल को ओपन कर लिया, यहाँ पर अपने चैनल को पूरा ओपन कर लेता हूं। अब यहाँ पर देखिए पहले क्या होता था कि अपने चैनल को ओपन करते थे तो यहाँ पर जैसे वीडियोस वाला सेक्शन में आते थे तो यहाँ पर जो पहले आपको ऑप्शन मिलता था लेटेस्ट का और पॉपुलर का। यहाँ पर पहले आपको जो वर्ल्ड वाला जो ये ऑप्शन था ये ऑप्शन नहीं मिलता था। लेकिन दोस्तों अब देखिए, और आज से लगभग एक साल दो साल पहले ये वाला ऑप्शन था वर्ल्ड का, यानी कि किसी भी यूट्यूब चैनल का ओल्ड वीडियो निकाल सकते हो। जैसे कि मनोज देखा, आप उसका पुराना वीडियो ऐसे देखने में बहुत ज्यादा परेशानी है, स्क्रॉल करते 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 परेशान हो जाएंगे, उसके बाद देख पाएंगे। लेकिन यहां पर देखो अब आपको ऑल्ट का एक ऑप्शन दे दिया है, जिनसे आप देखिए डायरेक्ट इस पर क्लिक करेंगे तो उस YouTube चैनल का सारा पुराना वीडियो आपको देखना स्टार्ट हो जाएगा, जो कि पहले कौन सा अपलोड किया है। अब अगर मैं यहाँ पे जैसे कि मनोज दे का सर्च करूंगा, देखिए मनोज भाई का पुराना वीडियो देखने के लिए लोग तरसते हैं, मतलब बहुत ज्यादा स्क्रॉल करते हैं, लेकिन आपको स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए वीडियो निकालेंगे तो उसके बाद देखिए अगर आपको डायरेक्ट ऑल्ट पर देखना है ओल्ड वीडियो तो आपको ऑल्ट पर क्लिक कर देना है, तो उसका पुराना वीडियो यहाँ पर आपको आ जाएगा। देखिए पहले वो किस प्रकार का वीडियो बनाता था, यहाँ पर देखो सैमसंग से लेकर यहाँ पर मोबाइल टिप्स एंड ट्रिक्स देता था, तो सारा उसका वीडियो अब यहाँ पर देख सकते हो। यानी कि किसी भी यूट्यूब चैनल का पुराने वीडियो देखने के लिए अब आपको ऑप्शन दे दिया गया है, एक क्लिक में आप उसके पुराने वीडियोस को निकाल सकते हो। तो ये था पहला अपडेट। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरा अपडेट, जो कि यूट्यूब बहुत ही जल्द सभी के चैनल पर लाने वाला है। अब इस अपडेट के बाद बहुत सारे यूट्यूबर का जिसका मतलब चैनल मोनेटाइज है उसका अर्निंग में इंक्रीज देखने को मिलेगा, यानी कि अर्निंग में बढ़ोतरी देखने को मिलेगा। वो कैसे देखिए, अभी दोस्तों आप यूट्यूब पर अपने वीडियो अपलोड करते हो तो आप इंग्लिश लैंग्वेज में या फिर हिंदी लैंग्वेज में अपना वीडियो अपलोड करते होंगे ज्यादातर हमारे इंडिया में। तो क्या होता है कि आपका वीडियो अदर कंट्री वाला देख नहीं पाता है। लेकिन YouTube देखिए, YouTube एक टूल यहां पर लाने वाला है, एआई टूल, जिसका नाम है एआई पावर डबिंग टूल, और YouTube इसे लाने वाला है। जिसके बाद क्या होगा पता है, आप अपना वीडियो को अगर मान लीजिए हिंदी लैंग्वेज में अपलोड कर रहे हो, आपका भाषा बोलने वाला हिंदी है या फिर इंग्लिश है, तो YouTube AI power dubbing tool के माध्यम से आपका वीडियो को क्या करेगा पता है, अलग अलग भाषाओं में उसे मतलब कन्वर्ट कर देगा। कोई भी अगर आपके वीडियो को देखना चाहेगा, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं, ये एक चैनल पर ये अवेलेबल है। अभी यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर सर्च करता हूं तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सर्च किया मिस्टर बेस्ट, ठीक है। तो यूट्यूब पर एक चैनल है। अब मान लीजिए इसका वीडियो को आप प्ले करेंगे तो इसका वीडियो क्या होता है, इसका वीडियो अलग लैंग्वेज में है, ठीक है। लेकिन यहां पर देखिए, अगर आप इस सेटिंग के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर एक ऑप्शन आपको मिलता है ऑडियो ट्रैक का, इंग्लिश ओरिजिनल यहां पर देखने को मिलता है। यहां पर आप कोई भी भाषा में करके उसका वीडियो को देखते हैं। हिंदी का भी ऑप्शन मिल जाता है, हिंदी डिबेट, अब यहां पर देख सकते हो, सारा ऑप्शन आपको मिल जाता है। अलग अलग भाषा में आप उसका वीडियो को देख सकते हो। इनसे क्या होता है कि इसका वीडियो पहले हमारे इंडिया के बहुत सारे लोग जो कि इंग्लिश नहीं आता था तो वो देख नहीं पाता था, लेकिन अब मैं इसका वीडियो को देख सकता हूं हिंदी लैंग्वेज में, हिंदी भाषा में। तो ये option AI power dubbing tool के माध्यम से आपके भी सारे वीडियोस पर ये कर दिया जाएगा। जिसके बाद क्या होगा कि आपका वीडियो अगर हिंदी लैंग्वेज में है तो वो सारे भाषा में कोई भी देख सकता है, सारे भाषा में देख सकता है। आपका वीडियो अगर इंग्लिश लैंग्वेज में फिर भी सारे भाषा में देख सकता है। यानी कि अब किसी का भी वीडियो कोई भी भाषा में हो तो कोई भी भाषा करके कोई भी देख सकता है। तो एआई पावर डबिंग टूल के मतलब माध्यम से होगा। तो ये ऑप्शन बहुत ही जल्द होने वाला है, अभी एक्सपेरिमेंट चल रहा है, लेकिन बहुत ही जल्द आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरा अपडेट, और तीसरा अपडेट से आपके चैनल पर जो सारे वीडियोस पर व्यूज नहीं आता है ना, तो कहीं ना कहीं आपका व्यूज इंक्रीज होने वाला है। अब क्या होता है, नए यूट्यूबर का एक प्रॉब्लम होता है कि वो अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करता है, लेकिन उसको पता नहीं होता कि मैं थंबनेल किस प्रकार लगाऊं जो कि मेरे वीडियोस पर ज्यादा व्यूज आएगा। वो कंफ्यूजन रहता है कि आखिर किस प्रकार का मैं अपना थंबनेल बनाऊं। लेकिन दोस्तों फाइनली इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अब यूट्यूब लाने वाला है। अब करने क्या वाला है कि आपके एक वीडियोस में अब आपका तीन थंबनेल लगाने का ऑप्शन मिलेगा। अब ये काम कैसे करेगा वो चीज देखो, तीन थंबनेल लगाएंगे तो कैसे वर्क करेगा यूट्यूब, कैसे व्यूज बढ़ेगा आपका। देखिए आप एक वीडियो यूट्यूब पर अपलोड किए तो उसमें तीन थंबनेल आपको लगाने का ऑप्शन मिलेगा पहले उस टाइम अपलोडिंग के टाइम। अब क्या होगा कि जब अपने वीडियोस को पब्लिक करेंगे तो आपका वीडियो के जो तीनों थंबनेल है, तो क्या होगा कि मान लीजिए यूट्यूब अगर एक हज़ार लोगों के पास भेज रहा है तो उनमें से 200 लोगों के पास एक थंबनेल भेज देगा और 300 लोगों के पास एक थंबनेल दूसरा भेज देगा और उसमें से 400 लोगों के पास एक थंबनेल अलग भेज देगा, यानी कि तीनों थंबनेल को बांट बांट कर भेजेगा। जिनसे क्या होगा कि कुछ टाइम तक ये करेगा यूट्यूब, यानी कि कुछ टाइम तक तीनों थंबनेल को आपका यूट्यूब भेजेगा, लेकिन उसके बाद कुछ समय होने के बाद यूट्यूब डिसाइड कर लेगा कि आखिर इन तीनों थंबनेल में कौन सा थंबनेल से ज़्यादा व्यूज आ रहा है, ज़्यादा सीटीआर आ रहा है, ज़्यादा रीच आ रहा है। तो उन तीनों में से जिस पर आपका ज़्यादा क्लिक आएगा उस थंबनेल को यूट्यूब अटैच कर देगा। और जिसके बाद क्या होगा कि आपका जो कंफ्यूजन था कि आखिर मैं कैसा थंबनेल बनाऊं, तो तीन बनाकर डाल दो। अब तीनों में से एक जो होगा यूट्यूब सेलेक्ट करेगा, यूट्यूब डिसाइड करेगा कि इस थंबनेल आपका अच्छा है, ये वाला थंबनेल जो है आपका अच्छा है, इनसे ज़्यादा आपको व्यूज मिलेगा, तो आप उस थंबनेल ऑटोमेटिकली आपका वो थंबनेल लग जाएगा। तो ये अपडेट बहुत ही जल्द लाने वाला है। लेकिन इससे एक प्रॉब्लम भी है अब यूट्यूबर क्या करता था कि एक थंबनेल बनाता था, जो कि एक थंबनेल बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, टाइम लगता है, और बहुत लोग क्या करता है कि पैसे देकर थंबनेल बनवाता है, मतलब अपने एडिटर से, तो उसको पैसे पे करना होता है। अब मान लीजिए एक के जगह तीन तीन थंबनेल बनवाएगा तो तीन थंबनेल का पैसा लगेगा, तो ये भी मुसीबत है। और जो खुद से बनाता है तो उसको टाइम मतलब ज़्यादा लगेगा, एक घंटा में एक थंबनेल बनाता है तीन घंटा लगेगा, तो कहीं ना कहीं समय ज़्यादा लगेगा, लेकिन इनसे बेनिफिट भी है, बेनिफिट है। कई बार क्या होता है कि हमारा वीडियो थंबनेल की वजह से वायरल नहीं होता है, व्यूज नहीं आता है, तो थंबनेल आप तीन डालो तो तीन में से एक आपका सही होगा ही होगा, तो वो यूट्यूब डिसाइड कर लेगा, तो काफी ज्यादा इनसे व्यूज भी बढ़ने वाला है। अब दोस्तों बात करते हैं पांचवा अपडेट। पांचवा अपडेट जो है 21 दिसंबर 2023 से पहले आपको ये काम करना है, नहीं तो हो सकता है कि आपका चैनल यूट्यूब डिलीट कर दे। अब ये किन लोगों के लिए वो चीज पहले समझ लो। दोस्तों यूट्यूब पर आप बहुत सारे ऐसे चैनल देखे होंगे जो कि फैन चैनल चलाता है, फैन क्लब आप देखे होंगे, जैसे कि मान लीजिए खान सर का जो ऑफिशियल चैनल है तो उसके नाम से बहुत सारा चैनल है यूट्यूब पर। उनके वीडियो को बहुत लोग क्या करता है, थोड़ा बहुत क्लिप को लेकर मतलब कुछ उसमें अपना वॉइस ओवर करता है, कुछ क्रिएटिविटी दिखाता है, अपलोड करता है अपने चैनल पर। या फिर बहुत सारे चैनल जो कि उसके नाम से है, उस उन्हीं के वीडियो को अपलोड करता है। तो इस प्रकार बहुत सारे चैनल जो कि फैन फैन के नाम से चलता है, तो वो चैनल 21 अगस्त 2023 से पहले आपको अपने चैनल का नाम चेंज कर देना है। जो आपका चैनल का नाम होता है, जो हैंडल होता है, तो वहां पर आपको अपने चैनल के नाम में आपको लिखना होगा अनऑफिशियल, आपको अनऑफिशियल लिखना होगा, अपने हैंडल में भी लिखना होगा अनऑफिशियल और अपने चैनल का नाम में भी अनऑफिशियल। अगर आप ये नहीं लिखते हैं, मान लीजिए बहुत लोग क्या लिख कर रखे हैं खान सर ऑफिशियल चैनल, तो आपको यूट्यूब को बताना होगा कि ये उसका अपना पर्सनल चैनल नहीं है, ये दूसरा कोई मतलब चला रहा है, फैन फैन द्वारा चलाया जा रहा है, तो आपको यूट्यूब को बताना होगा, वहां पर लिखना होगा अनऑफिशियल। अगर नहीं लिखते हैं तो हो सकता है 21 अगस्त 2023 के बाद आपका चैनल डिलीट भी हो सकता है, टर्मिनेट कर सकता है यूट्यूब। तो आपको दिखाना होगा, यूट्यूब को बताना होगा कि मेरा चैनल अनऑफिशियल है। बहुत लोग क्या करते हैं कि ऑफिशियल लिख कर रख देता है, तो खान सर लिख कर रख देते हैं, तो आपको वहां पर लिखना होगा, मेंशन करना होगा अनऑफिशियल, खान सर अनऑफिशियल, जिससे यूट्यूब को पता चल जाएगा कि ये इसका खुद का चैनल नहीं है। या फिर जिसका खुद का चैनल है तो वो डायरेक्टली लिख सकता है, कुछ भी लिख सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए किसी दूसरे के नाम से अगर मैं चैनल चला रहा हूं तो मुझे लिखना होगा अनऑफिशियल, हैंडल में भी और अपना वहां पर भी। तो ये आपको करना जरूरी है। दोस्तों ये था कुछ पांच अपडेट। तो आपको अपडेट कैसा लगा जरूर नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।